आपने कई कहानियों में जमीन के अंदर से खजाना मिलने की बात सुनी होगी पड़ी होगी लेकिन ऐसा होना या ऐसे द्रश्य बेहर दुल्लब होते हैं आज हम आपको ऐसे ही खजाने के बारे में बताने जा रहे हैं हाला कि इसकी कोई पुष्टी अभी तक नहीं हुई है लेकिन यहां के पुजारी दावा तो यही कर रहे हैं कि जमीन के अंदर खजाना दबा हुआ है यह मामला संबल के गुनौर थाना चेतर के गाउं बागियू सित्खेडेश्व मंदर इलाके का है मंदी में रहने वाले संथ धर्मिदास का दावा है यहां जमीन में एक ट्रक खजाना है उन्होंने SDM को पत्र लिक कर जमीन को खुदवाने की मांग की है पुजारी का दावा है कि वो एक भ्रमचारी है और उसे सपने में भगवान ने जमीन के नीचे दबा हुआ खजाना दिखाया है इतना ही नहीं बाबा का ये भी दावा है कि उन्होंने दिल्ली से मशीन मंगवा कर इसे दो बार चेक भी करवा लिया है और जो एक्सपर्ट टीमें दिल्ली से आई थी उन्होंने भी जाच कर नीचे एक ट्रक खजाना दबे होने की पुष्टी की थी लेकिन उनके पास इसका कोई सर्टिफिकेट नहीं है बाबा का कहना है कि वह चाते है कि सरकार इसकी खुदाई कर खजाना अपने कबसे में ले ले और इसके नीचे खजाने के साथ एक पद मिलेगा जो बाबा के लिए है मंदिर पर बाबा के साथ रहने वाले दूसरे सादू भी बाबा की बात को सही बताते हुए खुदाई की मांग कर रहे है गाउं के लोगों को बाबा के दावे पर विश्वास नहीं हो रहा है अभी इस मामले में जिरा प्रशासन कुछ बोलने को तयार नहीं है यहां पर लोग बताते थे हमारे पुराने बुजर्ण कहते थे कि माता का मंदिर है यहां जमीन के नीचे कंकड पत्थर निकलते हैं साथ खजाना भी हो सकता है लेकिन हमारे हुश में कभी हमने इस चीज़ का कोई ना जिक्र देखा नहीं कोई चीज़ देखी है इस चीज़ के बारे में हमें कोई ज्यात नहीं है और कुछ दिखता तो हम आपको वह से बताते हैं अज़र जैसा ही बापा दाबा कर रहे हैं इनके बारे में क्या मानना है आपको देखो सादू संथ हैं उनके बारे में हम क्या ही कह सकते हैं बादुसंद सर्वों पर यह हैं लेकिन हम अपने अनुमान से कह सकते हम ने ना कुछ देगा ना हम इस चीज़ की कभी कुष्टी कर सकते हैं एबी पी गंगा खबर आपकी जुआ आपकी